तो पच्छे कल हमने इस चैप्टर की लोकेशन के बारे में पढ़ा था कि यह लोकेशन क्या है ग्रीन लैंड की एंड और फ्रहते हैं लैंड सरफेस büy लैंड सरफेस यानिगी वहां की जो जमीन है वह कैसी है ग्रीन लैंड हैं अपशाइन सो जारी ग्रिहन है वहाँ पे mountainous land surface है यानि कि वहाँ पे mountain है और वहाँ पे पूरे साल भर throughout the year वहाँ पे ice and snow से वो क्या रहते हैं cover रहते हैं आपको मैं इस picture में दिखाती हूँ देखे आप इस picture में देख सकते हैं कि यह mountain बने वे हैं और आपको दिख रही होगी यह पूरी snow है snow से cover हैं यह पूरे ठीक है तो यह surface होते है mountains होते हैं यह पूरे साल भर throughout the year ice and snow से cover रहते हैं ठीक है in fact more than four-fifth of the the total area of greenland is permanently covered with ice and snow यानि कि जो हमारा greenland है उसका four-fifth area जो है total greenland का वो permanently cover रहता है हमारा ice and snow से यानि कि वहाँ पे हमेशा ही आपको ice and snow देखने को मिलेगी आप वहाँ पर कभी भी जो plain surface है वो वहाँ पर नहीं देख सकते हैं क्योंकि क्या होता है न बिटा कि जो sun rays होती है वो direct fall नहीं करती है polar region पे बिलकुर टीडी होके जाती है तो जो sun की heat है वो नहीं पहुँच पाती है polar region तक जिस वज़े से वहाँ पे क्या रहती है ठंड रहती है the ice covering is known as ice cap जो ice cover होती है mountain जो cover होते है ice से वो हमारे क्या कहलाते है ice cap कहलाते है during spring bits of ice cap break off from the main masses of ice and fall into the ocean अब क्या होता है spring में क्या होता है कि जो spring season होता है उसमें क्या होता है कि ice cap जो होती है उसका थोड़ा सा तुकड़ा थोड़े थोड़े तुकड़े melt होके या break होके नीचे गिरते हैं और वो कहां पे जाके मिल जाते हैं ocean में जाके मिल जाते हैं these floating blocks of ice is called iceberg अब देखो जो mountain है तो ऐसा तो है नहीं वो छोटे मोटे होंगे mountain काफी बड़े बड़े होते हैं तो जब उन में से बर्फ का जो टुकड़ा होता है जो पीस होता है वो गिर के जब ocean में जाता है तो वहां पे जो floating blocks होते हैं ice के वो हमारे क्या कहलाते है आइसबर्ग कहलाते हैं और आपको पाता है जो आइसबर्ग होते हैं मालो यह आपका ओशियन है ठीक है यह ओशियन है तो आइसबर्ग जो होते हैं वो 90% आपके ओशियन के नीचे होते हैं और 10% ही आपके ओशियन के ऊपर होते हैं इसलिए जो शिप्स वगेर होते हैं उनके के लिए काफी डेंजर होता है यहां पे क्योंकि अगर वहां से शिप आ लिए तो उसको तो यही दिखेगा यह 10 परसंट छोटा सा तुकड़ा है हम निकल जाएंगे लेकिन 90 परसंट जो नीचे है वो नहीं देख पाते हैं और इसी कारण कई जो शिप्स हैं वो पानी में 1912, a huge ship named Titanic sank after hitting a huge iceberg आपने वो मुवी भी देखी होगी, Titanic मुवी जो थी तो 1912 में क्या हुआ था? 1912 में एक बहुत बड़ी ship थी जिसका नाम था Titanic वो एक iceberg के टकराने के कारण क्या हो गई थी? पानी में पूरी तरह से चली गई थी, ठीक है? Fact Corner, Greenland is a least density populated country in the world, जो Greenland है वो पूरे वर्ल में अगर देखें तो यह least density populated country है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है? कि जन संख्या बहुत ही कम पाई जाती है, क्योंकि महाँ पे कोई facility ही नहीं है, तो कैसे लोग महाँ पे रहेंगे? आप खुद बताओ ना, अगर हम कोई हमें ब इसलिए जो Greenland होता है, वहाँ पे जो population होती है, वो बहुत ही कम मात्रा में होती है, Climate, अब देखेंगे हम के Greenland का जो climate होता है, वो कैसा होता है? The climate of Greenland is very cold throughout the year, अब देखो common sense की बात है, कि जब वहाँ पे पूरे साल बर बरफ रहेगी, तो मौसम भी ठंड आई होगा, तो व temperature always below freezing point, जो ice cap होती है, जैसे यह हमारा मालो, यह हमारा mountain है, ठीक है, यह mountain है, तो यहाँ पे पूरे साल बर बरफ रहती है, तो यह जो ice cap है न, यहाँ पे हमेशा जो temperature है, वो freezing point से कम रहता है, यानि कि minus zero में भी वो चला जाता है, winters are extremely cold, जो सर्दियां होती है, वो बहुत ही ठंडी होती है, वहाँ पे बहुत जादा ठंड होती है, क्योंकि कुछ सोचो न, जब गर्मियों में भी ठंड है, तो सर्दी में तो कितनी ठंड होगी, the sun does not rise above the horizon in the arctic region and there is no sunlight at all, जो sun होता है, वो arctic region से उपर नहीं जाता है, और वहाँ पे कोई भी sunlight हमें देखने को नहीं मिलती है, therefore there are month of darkness in winter, इसलिए winters में क्या होता है, winters के जो month होती है, उनको month of darkness भी कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पे अंधेरा रहता है, sun की light पहुंच नहीं पाती है, इसी करण वहाँ पे क्या होता है, अंधेरा रहता है, snow falls continuously and chilly wind keep blowing, जो snow falls होती है, आपने देखागो न, snow fall होती है, हाँ पे snow fall जो होती ही रहती है, continuously, in summer, the sun shines brightly at all the 24 hour in most part of the island, लेकिन summer के time पे जो हमारा sun होता है, वो shine करता है, 24 hour, island के काफी जादा parts पे, the sun shines even at midnight, देखो कितनी बड़ी बात है, कि जो sun होता है, वो midnight में भी shine करता है, therefore green land is also called land of midnight sun, आपने कभी देखा है कि आधी रात को कहीं पे सूरज जो है वो चमक रहा होता है, नहीं देखा, लेकिन सिफ ऐसा जो होता है, वो green land में ही होता है, वो भी summer season में, कि आधी रात को भी हमारा जो sun है वो चमक रहा होता है, तो इसलिए green land को हम land of midnight sun भी कहते हैं, य इसको याद रखना कि आपसे question पूछा जा सकता है कि land of midnight sun किसे कहते हैं, तो इसके कहते हैं हम green land को कहते हैं, ठीक है, तो भीचा, आज हमने ये chapter पढ़ा, chapter number 5, climate पढ़ा and land surface पढ़ा, कल हम vegetation से start करेंगे, तो आपको homework है कि आज मैंने आपको जितना पढ़ाया है, उतना आप इसको read out करेंगे and जो भी doubt होगा फिर हम next class में clear करेंगे, okay, thank you.